बच्चों देखो ग्यान बढ़ाओ पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ शिक्षा दर्शन जी हाँ पढ़ाई के साथ मस्ती भी यह शिक्षा विभाग राजस्थान सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माधिम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कारिक्रम डीडी पर प्रसारित किया जा रहा है जिससे सभी डीटी एच वो केबल नेटवर्क के माधिम से देखा जा सकता है नाम है शिक्षा दर्शन इसके अंतरगत आप कक्षा एक से बारा तक विडियो के माधिम से अध्यन कर सकते हैं इस कारिक्रम में आपको घर बैठे सब्ताह के प्र आनकारी के साथ साथ मनुरंजक कहानियों वकट पुतली के खेल का भियानन ले सकेंगे राजस्थान राजस्थान शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षन परिशत उदैपुर के तत्वावधान में इस कारिक्रम के अंतरगत कक्षा एक से बारा तक के लिए प्रती दि पांच के लिए 3 से 3.5 बजे तक एवं कक्षा 6 से 8 के लिए 3.5 से 7.4 बजे तक शैक्षिक कारिकरम प्रसारित होगा बच्चू आज हम पढ़ेंगे कक्षा 1 में हिंदी विशय में थ, प, ओ, कक्षा 2 में गनित विशय में 10 के बंधल भाग एक, कक्षा 4 में गनित विशय में जोर एकक्षा 5 में हिंदी विशय में महनत की कमाई नमस्कार साथियू, आज की ओनलाइन क्लास में आपका बहुत-बहुत स्वागत है हाँ दोस्तों, तो आज हम पढ़ाई के सासाथ थोड़ी मस्ती भी करेंगे और हम घर बैठे ही पढ़ाई करेंगे तो चलो चलो, सब लोग अपनी कक्षा 1 की पाठे पुस्तक निकालो हाँ हाँ, निकालो अपनी पाठे पुस्तक, विशय हिंदी और पाठ संक्या है साथ आज हम कुछ नए वर्ण सीखेंगे दोस्तों, जैसे थ, प, ओ, औ, और ओ की मात्रा सीखेंगे घर पर पढ़ने वाले बच्चे भी अपनी पाठी पुस्तक में उंगली रख करके मेरे साथ साथ बूलेंगे और नए वर्ण सीखेंगे आज हम कुछ चित्रों पर बात भी करेंगे पंग्पियां पढ़कर कुण्जी वर्ण का उच्चारन करेंगे कुण्जी वर्ण के आधार पर कुण्जी वर्ण की पहचान करेंगे और कुण्जी वर्ण से नए शब्द बनाएंगे मित्रों तो चलो आज हम सीखते हैं कुछ नए वर्ण मैं पहला वर्ण पढ़ती हूँ था, था से थर्मस हाँ तो मेरे दोस्तो अब मेरे साथ भी दोहराओ था, था से थर्मस थर्मस की है अजब कहानी गरम चाय और ठंडा पानी एक बार फिर दोहराएंगे थर्मस की है अजब कहानी गरम चाय और ठंडा पानी शबाश अब मेरे साथ यो अब मैं दूसरा वर्ण पढ़ती हूँ प, प से पतंग हाँ, अपना दूसरा वर्ण है प, इसे पढ़ेंगे प, से पतंग पतंग डोर से बंद जाती है जिदर हवा हो उड़ जाती है हाँ, हाँ, एक बार फिर दोहराओ प, से पतंग पतंग डोर से बंद जाती है जिदर हवा हो उड़ जाती है अब नया वर्ण मैं सिखाती हूँ ओ, उसे ओखली हाँ, एक बार मेरे साथ भी दोहराओ मित्रो ओ, उसे ओखली, ओखली है कितनी सुन्दर, कुछ भी कूटो इसके अंदर हाँ, एक बार फिर दोहराओ, ओखली है कितनी सुन्दर, कुछ भी कूटो इसके अंदर अब मैं आपको ओ की मात्रा बताती हूँ दोस्तो ओ की मात्रा यदि मैं में लगती है, तो बनता है मो हाँ, देखो, मोर, मोर है सब की मन को भाता, पंक फैला कर नाच दिखाता एक साथ फिर दोहराएंगे, मोर है सब की मन को भाता, पंक फैला कर नाच दिखाता हाँ तो मेरे दोस्तों आज हमने तीन नए वर्ण सीखे थ, प, ओ और इनसे नए नए शब्द बनाना सीखा तैसे थर्मस, प से पतंग, ओ से ओखली अब आप कुछ नए शब्द भी सुने और मेरे साथ साथ बोले थर्मस, हाँ हाँ बोलो थर्मस, बाली का, ओखली, मोर, हाथ, पालना लाओ, सोना, थाली, पोखर, बोलो, पोल मेरे साथ भी पढ़ें और बोलें ओस, थपकी, पलक, बोलना, मजाक, तालाब, बबीता, कमीज, खेलो, पालना, आओ, पपीहा दोस्तों, अब समय है, खुद करके देखो का आप इन शब्दों को देखो और अपनी कॉपी में लिखो हाँ दोस्तों, अब चित्रों का इन शब्दों के साथ निलान करो दोस्तों, मुझे पता है, आपने सारे वर्ण अच्छे से पढ़े होंगे तो अब आप ये वर्ण अपने घर वालों को पढ़ कर सुनाए बच्चों, आज का अगला पाट कक्षा दू में गनित विशे में दस के बंडल भाग एक दोस्तों, आज हम इस वीडियो में लिली, बिली और उनकी गवरी मेम की प्यारी बातों से दस-दस के बंडल बनाना और दो अंकों की संख्या लिखना सिखेंगे लिली, तुम स्कूल के हस्तकला समारो में क्या बनाने वाली हो? मैं तो स्ट्रो से एक वाल पिस यानि दिवार पर लगाने वाली वस्तू बनाने वाली हूँ अरे, मैंने भी वही सोचा है तो चलो, हम स्ट्रो लेने चलते हैं अरे, बिली, यह तो बहुत सारी स्ट्रो है हम इने कैसे बाटेंगे? अरे, लीली, बिली, इन स्ट्रो से तुम लोग क्या बनाने वाले हो? हम इनसे वाल पिस बनाएंगे वाल पिस बनाने के लिए, मुझे 28 स्ट्रो की ज़रूरत है और मुझे 45 स्ट्रो की जरूरत है लेकिन हम इन स्ट्रो को कैसे गिनेंगे? बच्चों, चलो समझाती हूँ इन स्ट्रो को हम 10-10 के बंडल बना कर गिन सकते है 10 के बंडल? हाँ लिली, 10 के बंडल बिली, देखो, यहां रखी स्ट्रो में से तुम 10 स्ट्रो गिन कर एक तरफ रखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और दस शाबाश बिली, अब हम इन गिनी हुई 10 स्ट्रो को इस रबर से एक साथ बांदेंगे लो, अब यह बन गया 10 का एक बंडल बिली, अब इस बंडल में कितनी स्ट्रो है इस बंडल में 10 स्ट्रो है बिली, चलो, अब ऐसे ही 10 स्ट्रो का दूसरा बंडल बनाओ एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और दस बिली, अब इन दोनों बंडल में कुल मिला कर कितनी स्ट्रो है? इन दोनों बंडल में कुल मिला कर 10 और 10 भी स्ट्रो है बिली, देखो, मैं इन दोनों बंडल के पास ये 8 स्ट्रो रखती हूँ अब बताओ कि यहां कुल मिला कर कितनी स्ट्रो है? 10 स्ट्रो में 10 स्ट्रो जोडने से 20 स्ट्रो और 20 में 8 स्ट्रो जोडेंगे तो यहां कुल मिला कर 28 स्ट्रो है अरे वा, मुझे इतनी ही स्ट्रो चाहिए गरी में, मुझे तो 45 स्ट्रो की जरूरत है 45 स्ट्रो को कैसे गिनेंगे? देखो लीली, यहाँ 10 के 2 बंडल और 8 स्ट्रो है अब ये बताओ कि 10 का 3 बंडल बनाने के लिए हमें 8 स्ट्रो में कितनी स्ट्रो जोड़नी होगी? 8 और 1 9, 9 और 1 10 8 स्ट्रो में और 2 स्ट्रो जोड़ेंगे, तो 10 स्ट्रो होगी इससे हम ऐसे 10 का 3 बंडल बना सकते है शाबाश लीली, हाँ, तो लीली तुमें 45 स्ट्रो चाहिए यहां 30 स्ट्रो है, तो अब हम उनमें और कितनी स्ट्रो जोड़ेंगे? हम 10 स्ट्रो का एक और बंडल और 5 स्ट्रो रखेंगे बहुत अच्छे लीली, अब ये बताओ कि यहां कुल मिलाकर कितनी स्ट्रो है? 10 में 10 चोड़ेंगे तो 20, 20 में 10 चोड़ेंगे तो 30, 30 में 10 चोड़ेंगे तो 40, 40 में 5 चोड़ेंगे तो 45, तो यहां कुल मिलाकर 45 स्ट्रो है? अरे वा, मुझे इतनी हिस्ट्रो चाहिए क्यों लीली-बिली, अब तो तुम्हें 10 के बंडल बनाने आ गए है ना? हाँ मैम अच्छा बच्चो, अब कल स्कूल में मिलते है, बाई बाई मैम आज हमने दस-दस के बंडल बनाना और दो अंकों की संख्या लिखना सीखा बच्चो, आज का अगला पाट कक्षा 4 में कहने तविशय में चोड़ बच्चो, आज हम सीखेंगे तीन अंकों की संख्याओं में हासिल के साथ जोड़ आप तीन अंकों की संख्याओं और इस्थानिय मान के बारे में जानते हैं आईए एक बार दोहरा लेते हैं यदि आपके पास दो इकाई, तीन दहाई तथा छे सेकड़ा हों तो आपके पास संख्या होगी 632 600 प्लस 30 प्लस 2 बराबर 632 जिसे आप शब्दों में इस प्रकार लिख सकते हैं इसके साथ ही आप तीन अंकों की संख्याओं में बिना हासिल के जोड़ करना भी जानते हैं एक उधारन से इसे दोहरा लेते हैं आपके पास दो संख्याएं हैं दोनों ही तीन अंकों की संख्याएं हैं जिन्हें आपको जोड़ना है पहली संख्या है 345 दूसरी संख्या है 522 सबसे पहले हम इन्हें इस प्रकार विवस्थित कर लेते हैं जिसमें इकाई के स्थान के नीचे इकाई के अंक दहाई के नीचे दहाई के तथा सेकड़ा के अंक सेकड़ा के इस्थान पर ही लिखे जाते हैं अब इकाई के इस्थान से शुरू करते हुए योग की प्रक्रिया शुरू करते हैं पांच और दो को जोडने पर आपको मिलता है साथ दहाई के अंकों चार वह दो को जोडने पर आपको मिलता है छे सेकड़ा के अंकों तीन वह पांच को जोडने पर आपको मिलता है आठ इस प्रकार इन दोनों संख्याओं का जोड प्राप्त होता है आठ सो सट सट अब हम तीन अंकों की संख्याओं में हासिल के साथ जोड को समझते हैं हमारे पास यह कुछ गेंदे हैं कुछ लाल रंग की और कुछ पीले रंग की सबसे पहले हमने इन्हें गिना और गिन कर यह पता लगाया कि लाल रंग की गेंदे कितनी हैं और पीले रंग की गेंदे कितनी हैं हमें ग्याद हुआ कि पीले रंग की 432 गेंदे हैं वहीं लाल रंग की 779 गेंदे हैं अब हमें यह ग्याद करना है कि कुल गेंदे कितनी हैं तो हम इन्हें जोड़ेंगे जोड़ने के लिए सबसे पहले संख्याओं को इस प्रकार व्यवस्थित कर लेंगे कि इकाई के इस्थान पर इकाई के अंक दहाई के इस्थान पर दहाई के अंक तता सैकड़ा के इस्थान पर सैकड़ा के अंक लिखें जाएं इकाई के इस्थान से शुरू करते हुए जोडने की प्रक्रिया प्रारंभ करते हैं यहां दो तथा नो को जोडने पर आपको प्राप्त होता है ग्यारहा जिसमें इकाई के इस्थान के एक को हम उत्तर में ही लिख लेते हैं तता दहाई के इस्थान के एक को प्रश्ण के दहाई के इस्थान पर हांसिल में ले जाते हैं अब दहाई के अंकों को जोड़ते हैं तीन, छें, दोनों को जोड़ने पर प्राप्त होता है नौ और इसमें हासिल का एक जोड लेने पर आपको प्राप्त होता है दस यहां भी इकाई के इस्थान के अंक शुन्ने को उत्तर में ही लिखे रहने देंगे और दहाई के एक को प्रश्ण के सैकड़ा के इस्थान पर हासिल में रख लेंगे अब सैकड़ा के इस्थानों पर लिखे अंक चार वा साथ को जोड लेने पर आपको प्राप्त होगा ग्यारहा इसमें हासिल का एक जोड ने पर आपको मिलेगा बारहा और इसे हम उत्तर में लिख लेते हैं इस प्रकार चार सो बत्तिस वा साथ सो उनहत्तर का जोड एक हजार दो सो एक प्राप्त होता है बच्चों इसी प्रकार तीन अंकों की संख्याओं में हासिल के द्वारा चोड किया जाता है कुछ और सवालों के साथ फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद अच्चों आज का अगला पार्ट कक्षा पांच में हिंदी विशय में महनत की कमाई प्यारे बच्चों आज हम आपकी कक्षा पांच का पार्ट नम्बर दो मेहनत की कमाई का अध्यान करेंगे मेहनत की कमाई इस पार्ट का शीर्शक है यानि इसका नाम है और इस पार्ट के माद्यम से लिखक हमें क्या संदेश देना चाहता है और किस परकार की काहनी इस पार्ट में प्रस्तुत की गई है वो सब हम इस पार्ट को पढ़ कर जानेंगी तो आई ये शुरू करते हैं आज का पार्ट मेहनत की कमाई एक अमीर बाप ने अपने आलसी बेटे को बुला कर कहा जा कुछ कमाला लड़का ला परवाह और निरलज्ज था यहां दो कठिन शब्द आये हैं आप पाथ हमने शुरू किया है तो मुझे अमीद है कि हमेशा की तरह कौपी और पैन लेकर बैठे होंगे तो जो जो कठिन शब्द आते रहेंगे मैं उनका अर्था आपको बताता रहूंगा और वो स्क्रीन पर भी फ्लेश करते रहेंगे तो आप उनको पापे में साथ साथ लिखते चलें लड़का ला परवाह ला परवाह अर्दू का शब्द है जो पना है परवाह से परवाह करना देख भाल करना ध्यान रखना सोचना समझना और ला जो है किसी भी शब्द के आगे जब लग जाता है अर्दू में तो वो उसका विलूम शब्द हो जाता है लाकार्थ होता है नहीं लापरवाह परवाह नहीं करने वाला ध्यान नहीं रखने वाला बेफिक्र और निरलज्ज था निरलज्ज ये हिंदी का शब्द है लज्जा से बना है लज्जा यानि शर्म और नी लगने से ये इसका विलूम सब्द हो गया कि वो बेशर्म था निरलज्ज था जिसको लज्जा ना आए वो बेशर्म तो लड़का लापरवाह था और निरलज्ज भी था उसको शर्म भी नहीं आती थी लापरवाही पर अपने काम करने की उसकी आदत न थी सीधा मा के पास गया और रो दो कर मिन्नते कर उसे कुछ देने को राजी कर लिए जब बापने उसे कमाने के लिए कहा तो कमाने की तो उसको आदत थी नहीं ऐसे गूमता पिर था और लापरवा था और उसको शर्म वगार भी कुछ नहीं आती थी तो इसलिए वो क्या गया बेशर्मिश अपने मा के पास गया रोया धोया और उसे मिन्नते की खुशामत की और उसको राजी कर लिया कि वो उसको कुछ पैसे दे दे मा से बेटे का दुख देखा नगया उसने उसे एक रुपया बकसे से निकाल कर दे दिया अब मा जो है वो बेटा चाहे कैसा भी हो वो अपने बेटों का दुख जो है वो मरदाश्ट नहीं कर सकती है इसलिए मा ने जो है अपना बक्सा निकाला और उसमें से एक रुपिया निकाल कर अपने बेटे के हाथ पर रख दिया रात को बाप ने पूछा बेटा तो ने क्या कमाया यहां देखें प्रश्ण वाचक चिन लगा हुआ है इसका मतलब यह प्रश्ण है लड़के ने जट से रुपिया निकाल कर दिखा दिया अनुभवी पिता सब समझ गया पिता अनुभवी होता है बाराल उम्र में भी बड़ा होता है उसने जिन्दगी देखी हुई होती तो इसलिए लिख कहरा एक है अनुभवी पिता सब समझ गया उसे मालूम हो गया है कि कमाव माकर नहीं लाया है बलकि मा से ले लिए इसने उसने कहा जा इसे कुए में फेंगा लड़के ने जट पर जाकर रुपया कुए में डाल दिया और वापस आ गया अगले दिन पिता ने फिर कहा जा कुछ कमाला नहीं तो आज भोजन नहीं मिलेगा पिता को मालूम था कि पिछले दिन जो पैसा लाया था एक रुप्या लाया था ये तो अपनी मा से ले आया था लेकिन पिता ने कुछ कहा नहीं बलकि वो उसको एक सीख देना चाहते थे इसलिए उन्होंने उसको कहा कि वो रुपिया लेजर कुवे में डाल दे लड़का तो निरलजी था इसलिए उसने कोई आर्गुमेंट नहीं किया और ले जाके कुवे में डाल दिया लेकिन आज पिता जी थोड़े सक्त हो गए वो चाते थे कि बच्चा काम करना सीखे इसलिए उन्होंने का कि आज अगर तू कमा करने लाया तो तुझे भोजन नहीं मिलेगा लड़का अपने बहन के पास जाकर रोने लगा बहन ने तरस खाकर एक रुपिया अपने पास से उसे दे दिया तो आज उसने बहन की मिन्नत की और बहन के सामने रोया तो आज वो बहन से रुपिया लिया बाप ने रात्री में लड़के से पूछा आज तू क्या कमा कर लाया लड़के ने जेम में से निकाल कर एक रुपिया बाप वे सामने रख दिया बाप बोला जा इसे कुवे में फेका लड़के ने वैसा ही किया यानि दुबारा जब वो रुपिया लेकर आया तो बाप ने फिर उसको वो ही कहा के जा तो इसको कोई में डाला नड़का फिर गया और उस रुपय को उसने कोई में डाल दिया अनुभावी पिता ने पत्नी और बेटी को बाहर भेज दिया अब पिता जी जानते थे कि जब तक मेरी पत्नी और मेरी बेटी यानि इसकी माँ और बेहनिया मौजूद है इसका मामला सुधरने वाला नहीं है तो उनुने उन दोनों को बाहर भीज दिया, कहीं घर से, अलग किसी जगा उनों को रोओना कर दिया पिता ने बेटे से प्राते उठने पर कहा प्राते यानि सुभा, जा कुछ कमा कर ला, नहीं तू रात का भोजन नहीं मिलेगा अब घर में ना बेहन है, ना माय मदद करने वाले दोनों मददगार अब मौजूद नहीं तो ना तो पैसे उन्च ले सकता है और अगर पिता जी ने ये कह दिया है कि भोजन नहीं मिलेगा तो फिर आज कोई भोजन देने वाला भी नहीं है बेटा दिन भर सुस्त बैठा रहा अब बेटा परशान हो गया कि अब तो कुछ न कुछ करना पड़े उसकी आँखों से आँसू बहते रहे कोई उसकी सुद लेने वाला न था विवश होकर विवश यानि मजबूर विवश होकर संद्या के समय बह उठा और बाजार में मजदूरी खोजने लगा उसे एक सेट मिला एक सेट ने कहा मेरा इस संदूक उठा कर घर पहुँचा दे मैं तुझे चार आने दूगा अमीर बाप की बेटे ने संदूक उठा कर सेट के घर पहुँचाया वो ठक कर चूर हो गया उसके पाओं काँप रहे थे और गर्दन तथा पीट में भयंग कर दर्द हो राद अब क्योंकि अमीर बाप का बेटा था कभी जिन्दगी में महनत नहीं की थी पहली बार काम किया था तो इसलिए वो जो संदूक था भारी होगा या जो सामान उसका था भारी रहा होगा तो पहली बार काम किया इसलिए उसको ठकान भी बहुत हो गई और गर्दन और पीट में जो है उसके भैंग कर यानि बहुत तेज दर्द हो राद राद को बाप ने पूछा बेटा हाज तो ने क्या कुछ कमाया लड़के ने चवननी निकाल कर दिखाई लेके रोज वो एक रुप्या दिखाता था जिसकी किमत जादा होती है आज सिर्फ चवननी थी उसके पास एक रुप्या भी नहीं था और रोज पिता जो उसको कहते थे एक रुप्या जो तो लाया है कुए में डालिया और वो बड़ी बेदर्दी के साथ बगएर कुछ पूछे कुए में डालाता था लेकिन नोट करना अज इसके पास एक रुप्या नहीं है उसका चौथा ही हिस्सा जानी चवननी है लड़के ने चवननी निकाल कर दिखाई बाप बोला जा इसे कुए में डाला लड़के को क्रोध आ गया अब ये देखे तब देली ये परिवर्तन है ये चेंज है रोज रुप्या डालता था जब पिता जी उसको कहते थे लेकिन आज उसको क्रोध आ गया वो बोला ये मेरी मेहनत की कमाई है मेरी गर्दन, कमर और पैर दुखने लगे है आप कहते हैं इसे कुए में डाला एनु भवी पिता सब कुछ समझ गया अपना वैपार उसके हवाले कर दिया जब उसको ये का गया है कि ये चवणनी कुए में डाला तो वो एकदम करोधित हो गया उसने ये चवणनी कुए में नहीं डाली बलकि पिता से नाराज हो गया उनसे आर्ग्यू करने लगा क्यों? क्योंकि ये उसने खुद महनत से कमाई थी सामान उठा कर रखके आया था उसकी वज़े से टांगे दुक रही थी कमर में दर था महनत से जो पैसा हम कमाते हैं बच्चो हम उसकी खदर करते हैं जो चीज़ें हमें मुफ्त में मिल जाती है जो पैसा हमें मुफ्त में मिल जाता है हमें उसकी खदर नहीं होती लेकिन जो चीज़े हम मेहनत करके असिल करते हैं जो पैसा हम मेहनत करके कमाते हैं हम उसकी बहुत गदर करते हैं हम उसकी परवा करते हैं क्योंकि हमें उसकी खीमत मालूम होती है जैसे यहां देखें चवन्नी की खीमत उस लड़के को मालूम थी चबनी की गिमत जो है उस सीट का सामान उसके घर तक पहुंचाना और उस चबनी की किमत उसकी गरदन और कमर का दर्द और पैरों का कपकुपाना और थक crawl इन सब के बदले उसे चबनी मिली है तो जानता था कि चबनी बहुत ःप हुए लेकिन इससे चार गुना जादा पैसे एक रुपया रोज उसको माँ से और बेहन से मिल जाता तो उसकी वो परवा नहीं करता था क्योंकि उसमें उसका न तुश्रम लगा था ना मेहनत लगी थी ना उसको कोई तकलीफ होई थी आसानी से मिल गई थी तो यही सीख अनुभवी पिता अपने बेटों को देना चाहता था कि मेहनत की कमाई दरसल असल कमाई होती है और हमें जिन्दगी में कुछ भी हासल करने के लिए मेहनत करना बहुत जरूरी है मेहनत के बगएर कुछ भी हासल नहीं होता मेहनत के बगएर कामया भी हासिल नहीं होती तो जब बच्चे को ये बात उसने अनुभवी पिता ने बहुत ही बेहतरी नधंग से शाब्दिक रूप से ना समझा कर उसको एक परियोग के दोरा समझाई कि बच्चे के खुद ही वो बात समझ मागई तब पिता ने अपना वैपार उसके हवाले कर दिया वो समझ गया था कि अब बच्चा मेहनत की एहमियत को समझ गया है तो ये आज का मारा पाट था आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगी अगले पाट के साथ तब तक के लिए मुझे दीजिए इजासत थन्यवाद हिंदी विशे में मेहनत की कमाई प्यारे बच्चों पढ़ाई के साथ साथ थोड़ी मस्ती भी होनी चाहिए इसलिए सिक्षा दर्शन आपके लिए हर शनिवार लेकर आए है नो बैग डे यहां आप करियर से समधित जानकारी, क्राफ्ट, कला, पपेट शो, जीवन कौशल वह मनोरंजक कहानिया सुनेंगे नई जानकारियों का लाप वह देर सारा मनोरंजन नो बैग डे के साथ देखना न भूलें, शिक्षा दर्शन बच्चों, हमारे इस कारिक्रम के कंटेंट पार्टनर है सेंटर स्क्वेर फांडेशन इसके अतरिक शिक्षा विभाग के शिक्षे का श्री मती आशारानी सुमन जी, श्री मती भरतिका गुलाटी जी विश्री अक्मल नईम जी ने आज के वीडियो में अपना युगतान दिया है तथा इस कारिक्रम में तकनीकी सहियोग, यूनिसेफ, स्टर लाइट एर इंडिया फांडेशन, एवं पीरामल फांडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है बच्चों आपको है कारिक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें कारिक्रम से संबंदित आपके सुझाव हमें इमेल और डाग द्वारा भेड़ सकते हैं हमारा इमेल एड्रेस है feedback.shikshadarshan2021 at the rate gmail.com और डाग का पता है निदेशक, राजस्तान राज, शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षन परिशत 111 सहेली मार्ग सहेलियों की बाड़ी के सामने उदैपुर 313001